सो अब मेरी गाड़ी पे लग रही है विनाइल, और बेसिकली जब हम लंबे रूट पे जा रहे होते हैं ना, तो ये वाला जो पैनल है ना, इसके लिए इस तरीके के कर्टन नहीं थे। So what I thought is कि इसके ऊपर ना मैं विनाइल लगवा लेता हूँ। सो ग्लास के ऊपर फिल्म लग गई है। हमारे साथ है पराग भैया रीगल कस्टम की तरफ से। तो पराग भैया बताओ कि अब आगे वाली चीज़ क्या लगाने वाले हो आप?
श्योरली, हाय गौरव। एग्जैक्टली हम इसके ऊपर एक वाइनिल अप्लाई करेंगे जो कि यूवी रेज से आपको प्रोटेक्ट करती है। इनफैक्ट आपका अंदर का जितना भी कैबिन है वो किसी ना किसी हद तक कूल रहता है हीट से। जितना भी अपना अंदर की इश्यूज होते हैं कि अपन बैठ रहे हैं और सडनली अपन को हीट फील हो रही है, गर्म फील हो रहा है, उससे काफ़ी हद तक रिमूव कर देता है, काफ़ी हद तक कूल रखता है। सेकंड, आपकी रेज को रिफ्लेक्ट करता है, वापस थ्रो कर देता है, अंदर नहीं आने देता है। ये सारी इसकी क्वालिटीज़ हैं।
सो गाइज़ ये बहुत हाई एंड जो गाड़ियाँ आती है उनके ऊपर होने वाली ये फिल्म है, जो कि हम हमारी जो गाड़ी है इसकी फ्रंट वाला जो मिरर है उसके ऊपर लगाएंगे।
और ये कार टू कार वेरी करता है, हर एक कार के मॉडल के अकॉर्डिंग आता है, तो अपन इसमें ऐसा नहीं है कि कस्टमाइज़ कर सकते हैं।
Okay okay, thank you for this information. अगले वीडियो के अंदर हम वही करने वाले हैं। Hello everyone, welcome to next vlog. मैं हूं Jojo Wheelie और आप लोगों के लिए लेकर आया एक और नया व्लॉग। सो मेरी जो गाड़ी है इसकी आज हम सर्विस करने वाले हैं। तो ये बेसिकली गेटअवे की सर्विस के ऊपर वीडियो है। साथ ही के अंदर जो सर्विस होगी उसके साथ में एक नया टर्म ऐड ऑन है जिसे कहते हैं डीकार्बोनाइजेशन। सो हम क्या करेंगे, हमारी गाड़ी का डीकार्बोनाइज करेंगे पूरा का पूरा इंजन, जो कि दो फेज़ में होगा। पहले फेज़ के अंदर जो liqui moly के जो प्रोडक्ट्स हैं हम वो यूज़ करने वाले हैं, और liqui moly के जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी वजह से मेरी डीजल लाइन जो है वो भी मैं क्लीन करूँगा, और उसके अलावा इंजन फ्लश करके नया इंजन ऑयल डालेंगे, पहली चीज़। उसके अलावा जो गाड़ी के अंदर जितनी भी छोटी मोटी चीज़ें टूट रखी है, ख़राब हो रखी है, हम उन सबको रिप्लेस करेंगे। तो अब हम सीधे के सीधे जाते हैं गैराज और इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और आप लोगों के लिए एक और स्पेशल न्यूज़ है, मैं महिंद्रा में as a SUV expert appoint हो चुका हूँ। सो गेटअवे चलाते चलाते मुझे महिंद्रा की एक जॉब मिल गई जिसके अंदर मुझे ऑफ रोडिंग और वो सारी चीज़ें कर पाऊँगा जो कि मुझे करनी है। Thanks to Mahindra for giving me this kind of opportunity, क्योंकि आप समझ रहे हैं ना, बिल्कुल अलग जॉब हो गई। सो आइए वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइस, गाड़ी लग चुकी है रैंप के ऊपर और अब हम करने वाले हैं इसकी सर्विस। टिंकू जी, क्या आप रेडी हो सर्विस करने के लिए?
जी रेडी है।
<laughs> सो बहुत सारा सामान है, अभी मैं आप लोगों को सामान दिखाने वाला हूँ। सो ये है हमारा सामान। सो ये रहा सारा का सारा सामान जो मेरी गाड़ी में सर्विस के अंदर यूज़ होगा, साथ में डिकार्बोनाइजेशन के अंदर। सबसे पहले हम डालेंगे फ़िल्टर, जो एसी फ़िल्टर है। उसके अलावा इस बार मैं यूज़ करने वाला हूँ महिंद्रा का इंजन ऑयल, साथ में डीजल और ऑयल फ़िल्टर, एयर फ़िल्टर, और इस वाले पैड से हम कन्वर्ट करने वाले हैं इस बार ब्लैक वाला, क्योंकि मेरे को I love black colour in my ride. Same time पे मैं liqui moly के प्रोडक्ट यूज़ करूँगा। ये वाला जो है ये है सुपर diesel additive, इससे गाड़ी की परफॉर्मेंस और माइलेज में फ़र्क पड़ता है। इंजन फ्लश करेंगे, उसके बाद हम इंजन ऑयल डालेंगे ताकि इंजन का सारा कार्बन निकल जाए। साथ के अंदर हम डीजल जो फिल्टर है उसमें डालेंगे डीजल liqui moly का पर्ज, इससे डीजल की जो लाइन है वो पूरी की पूरी क्लीन हो जाएगी। ये हमारे पास है रामबाण WD-40, जिसको हम हर जगह यूज़ कर सकते हैं। सो अभी मैं नेशन कार पॉइंट हूँ। सो विनय भैया एक बात बताओ, यहाँ पर गाड़ी सर्विस के अलावा और क्या क्या काम होते हैं?
कार सर्विस और सेरेमिक कोटिंग होती है।
ओके,
कार से रिलेटेड जो भी काम हो, जैसे पेंट वगैरह, डेंट पेंट, सारा ही काम होता है। और जैसे कार बाज़ार भी अपने पास यहाँ पे सारी गाड़ियाँ हैं, जो भी लो से हाई सेगमेंट तक सब कुछ है अपने पास। और जितना भी जो भी कोई काम हो कार से रिलेटेड वो सारा ही होता है यहाँ पे अपने।
so guys, nation car point का मैं लिंक डाल दूंगा, अगर आपको कुछ भी करवाना हो। You can see my ride, कुछ ना कुछ यहाँ होता रहता है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम ओपन करते हैं ट्रंक, आगे वाला ये बोनट, और इसमें डालते हैं जो liqui moly का इंजन फ्लश है वो। उसके बाद हम थोड़ी देर गाड़ी चलाते हैं और फिर ड्रेन करते हैं इंजन ऑयल। सो अब हम डालने वाले हैं इसके अंदर engine flush. So Tinku ji, engine flush डालने के बाद कितनी देर इंजन को चलाना होता है?
10 मिनट।
सो गाइज, ये है liqui moly का इंजन फ्लश, मैं इसका भी लिंक डाल दूंगा। इंजन फ्लश डालने का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है कि जहाँ भी ऑयल चलता है वहाँ एक ना लेयर बन जाती है। सो it's not like कि मैं प्रेफर ये नहीं करता कि आपको हर बार इंजन फ्लश करना चाहिए, but what I suggest is कि अगर आप सर्विस कर रहे हैं तो 2-4 सर्विस बाद आप अगर करते रहें तो अंदर की तरफ कार्बन नहीं जमेगा, तो आपकी गाड़ी का माइलेज और उसकी परफॉर्मेंस दोनों में बहुत ज़्यादा फ़र्क आएगा। जो मेरी गेटअवे इसमें 2.6 लीटर का CRD engine है जो बहुत बेसिक आता है, बट I try कि उसकी परफॉर्मेंस वैसी बनी रहे, उसकी लाइफ बनी रहे, इसके लिए मैं सारे के सारे काम करता रहता हूँ।
सो अब चलेगा गाड़ी का इंजन आइडल के ऊपर 10 मिनट, उसके बाद में हम ड्रेन करेंगे इंजन ऑयल। सो हम डाल रहे हैं इसके अंदर diesel additive. Diesel additive tank को रिफिल करते वक्त अगर आप साथ में डालते हैं तो उससे गाड़ी का वाइब्रेशन और माइलेज दोनों पे फ़र्क पड़ता है। वाइब्रेशन कम हो जाता है और गाड़ी का माइलेज बढ़ जाता है। सो ये ज़्यादा कॉस्ट नहीं करता, मगर इसको डालने से फ़ायदे बहुत हैं। सो अब हम डाल रहे हैं इसके अंदर एसी का केबिन फ़िल्टर, जिसके अंदर ये जो वाला स्पॉट है यहाँ ब्लोअर है और ब्लोअर के जस्ट ऊपर की तरफ यहाँ पर केबिन फ़िल्टर होता है जिसको आप स्लाइड करके खोलते हैं, और हम डाल रहे हैं उसमें महिंद्रा का ओरिजिनल केबिन फ़िल्टर। सो नए केबिन फ़िल्टर डालने के बाद में जो गाड़ी है उसकी जो एयर कंडीशनिंग की जो हवा है ना, उसकी क्वालिटी भी इम्प्रूव हो जाती है। सो हमको इसको साफ़ भी कर सकते हैं और हम चाहें तो हम नया भी डाल सकते हैं। गाइस देखो पुराने वाला जो है उसकी हालत देखो आप और नए का डिफरेंस देखो आप। सो गाइस सबसे पहले जो ड्रेन प्लग है नीचे की तरफ, इसको खोलकर और ऑयल चेक करेंगे। इस ऑयल को निकालने के बाद में हल्की सी सीम आ रही थी, देखो आप डार्कनेस देखो ऑयल की, ये देखो डार्क वैसे भी होता है और साथ के अंदर जो फ्लश डाला हमने उससे भी ये डार्क हुआ है। और ये जो पैन है, हम इस पैन को खोलेंगे ताकि हम भी चेक कर सकें कि ये कितना इफेक्टिव है। और सेम टाइम पे आप ये देखो यहाँ ना सीम आ रही है हल्की हल्की, तो ये जो सीम आ रही है इसके लिए भी इसकी सील खोलकर और नई रिप्लेस करके लगाएंगे। सो अब हम डाल रहे हैं इस गाड़ी के अंदर फ़िल्टर, जो महिंद्रा का जो फ़िल्टर आता है इसके ऊपर ऑयल लगा हुआ आता है, देख रहे हैं आप। सो ऑयल की वजह से जितनी भी डर्ट होती है सब पकड़ लेता है। और मैं ओरिजिनल स्टॉक ही यूज़ कर रहा हूँ, कोई मॉडिफिकेशन मैंने नहीं करे इसके अंदर। ठीक है जी, एक बात बताओ कितने टाइम में फ़िल्टर चेंज कर देना चाहिए?
10 दिन के।
ओके सो गाइस फ़िल्टर बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि गाड़ी अच्छी ब्रीथ ही तब कर पाएगी जब फ़िल्टर चेंज होता है। मतलब आप समझ रहे हो राजस्थान में कितनी मिट्टी है।
आप हालत देखो, जो इनटेक है ना, उस इनटेक के अंदर ये तक आ रहे हैं और इस फिल्टर की हालत देखो आप। So this is the reason, अगर फिल्टर ना हो तो ये जितनी गंदगी है ना, ये सारी की सारी इंजन में जाएगी और इंजन ख़राब हो जाएगा। सो अब हम क्या करेंगे, हम इसको वॉश करेंगे और उसके बाद नया फ़िल्टर लगाएंगे। सो जब तक टिंकू जी एयर फिल्टर लगा रहे हैं तब तक हमारा गोविंद जो है ये डीजल फिल्टर खोल रहे हैं। डीजल फिल्टर खोलने के बाद ये जो पर्ज है, ये पूरा का पूरा पर्ज हम डीजल फिल्टर में डालेंगे और उसके बाद में जब इंजन चलाएंगे तो जो कॉन्सेंट्रेटेड पर्ज है वो सीधा का सीधा इंजन में जाएगा और ये जो फ्यूल लाइन है ये पूरी की पूरी क्लीन हो जाएगी। सो अगर आपको ये ऐसे लग रहा है कि ये ब्रांड न्यू पार्ट है तो ऐसा नहीं है। ये liqui moly का जो फ्लश था, इंजन फ्लश, ये उसी का कमाल है। इसकी वजह से ये पूरा का पूरा पार्ट देखो, this is just like a brand new. और सेम टाइम पे मैं आपको दिखाऊं कि जो इंजन वाला पार्ट है उसमें I just wait for a second, इसमें भी आप ये देखो कि जो कार्बन है वो कितना कम है। So this is really effective thing. Tinku ji ये सच्ची चीज़, ये तो बहुत ज़्यादा काम करी है लिटरली, ये वाली चीज़ ना इफेक्टिव है अगर आप थोड़े थोड़े टाइम में 2-5 सर्विस में एक बार करवा ले तो। सो अब हम लगा रहे हैं इसका oil filter. Tinku ji oil filter कब चेंज करते हैं?
हर सर्विस पे।
सो गाइज हर सर्विस के ऊपर आपको गाड़ी का ऑयल फिल्टर चेंज करना होता है। जब आप ऑयल चेंज करेंगे तो मींस ऑयल फिल्टर भी आपको चेंज करना होगा। लो नीचे लो, नीचे लो। सो नीचे का जितना भी काम था वो हो गया। अब ऊपर वाली जो थोड़ी बहुत जो चीज़ें बची है हम वो रेडी करेंगे इसको। और इसी के बीच में मैं आपको दिखाऊं कि एक ब्रांड न्यू एंडेवर आ रखी है सेरेमिक कोट के लिए। This black colour looks sick, really sick. और हमारी गाड़ी तो है ही ऑसम। सो अब डल रहा है इसमें इंजन ऑयल। सो गाइज इस बार मैं यूज़ कर रहा हूँ इसके अंदर महिंद्रा का ग्रीन कलर का जो इंजन ऑयल है, ये भी शेल का है बट ये इजीली अवेलेबल हो जाता है। और इस बार मैं बताऊंगा कि इसकी परफॉर्मेंस मुझको कैसी फील हुई।
सो गाइज एट लास्ट गाड़ी हमारी रेडी हो चुकी है। मैं आपको बता दूं गाड़ी के अंदर क्या क्या हुआ। 5 घंटे की मेहनत के बाद में पूरे की पूरी जो गाड़ी है वो सर्विस हुई। सबसे पहले हमने इंजन ऑयल चेंज करा, हमने liqui moly का फ्लश यूज़ करा इंजन फ्लश करने के लिए, ऑयल फ्लश करने के लिए। साथ में हमने ऑयल फिल्टर चेंज करा, डीजल फिल्टर चेंज करा, साथ में हमने उसमें पर्ज डाला जिसकी वजह से पूरी की पूरी डीजल की लाइन क्लीन हो जाए। उसके साथ में बंदरों ने ऊपर वाला एंटीना तोड़ दिया था, हमने एंटीना चेंज करा। साथ में जो गाड़ी है वो वॉश और क्लीन हुई, पूरी की पूरी गाड़ी चेकअप हुई। नीचे वाला जो पैन था हमने उसको खोला, उसमें सील्स नहीं डाली। साथ के अंदर आप देख सकते हैं कि गाड़ी अंदर से बिल्कुल क्लीन है, ड्राई क्लीन करी गई है। साथ में मैंने एक चीज़ और करी, इस बार एक रेस थी, वहाँ मैंने साथ के अंदर जो पीछे वाला जो चार्जर पोर्ट था उसको DC to AC convert करा था। तो एक अलग से किट आता है, मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। उस किट को यूज़ करने की वजह से इससे लैपटॉप चला सकते हैं। तो हमने क्या करा, हमने डायरेक्ट वायर कनेक्ट कर दिया बैटरी के अंदर, ताकि अगर हमको बिना गाड़ी ऑन करे कुछ बाकी चीज़ें यूज़ करनी हो तो हम यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ में जो पुराना वाला पैड है वही लगा, मगर इसकी जो वायरिंग थी वो चेंज हो गई। जो गाड़ी का इंटीरियर था ये क्लीन होने के साथ में जो भी छोटी मोटी चीज़ें थी वो हमने चेक करी। आपको मैं अच्छी तरह एक और बार दिखा दूँ, गाड़ी बिल्कुल टोटल प्रॉपरली क्लीन है। साथ के अंदर मैंने फिल्म लगवा ली। फिल्म लगवाने की वजह से अगर होता है ना कि it's I want कि बहुत ज़्यादा धूप है, पीछे वाला एरिया थोड़ा सा चिल होना चाहिए, तो उसके लिए ये वाला मेरे पास कर्टन नहीं था, तो ये कर्टन हो गया, ये वाला ऐसा हो गया। आगे की तरफ से मैं पूरा का पूरा विजिबिलिटी उस हिसाब से रख रहा होता हूँ। साथ में जल्दी ही मैं आपको इस गाड़ी का वो वाला वीडियो दिखाऊंगा जिसके अंदर जितनी भी मैंने मॉडिफिकेशन कर रखे हैं, बहुत ज़्यादा मेरे पास आया कि गाड़ी का ओवरव्यू और गाड़ी में क्या क्या मॉडिफिकेशन, उसके ऊपर आप एक वीडियो बनाएं। सो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और मेरे जो पिछला गेटअवे का वीडियो था उसको आपने बहुत सारा प्यार दिया। I wish आप इसी तरीके से प्यार देते रहें। मैं इस गैराज का लिंक डाल दूंगा, सो आपको अगर कुछ भी ऐसा कुछ करवाना है तो आप करवा सकते हैं। बाय the way मुझे कमेंट करके बताएं कि ये जो लाइट्स है आपको कैसी लगी।